नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets कर्क राशि। अभी आप पे चल रही है शनिदेव की ढैया और ये 29 मार्च 2025 को ढैया उतर जाएगी। लेकिन इसके बाद जैसे ही जो शनिदेव हैं मीन राशि में जाएंगे, जल की राशि है और जब यहाँ शनिदेव आते हैं ना तो लाइफ स्मूथ हो जाता है, सारा टेंशन खत्म। लेकिन आपकी लाइफ में 2025 से 27 तक का वक्त कैसा रहेगा, क्या उधम मचाने वाले हैं राहु और क्या देकर जाएंगे, तमाम बातें जारी है। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो देखिए कर्क वालों, ये जो ढाई वर्ष है आपका चल रहा है, बहुत तरह के उथल पुथल, लेकिन उतरती हुई ढैया देकर जाती है, ये हंड्रेड परसेंट सत्य है। और आप अभी से ये चीज़ों को फील कर रहे होंगे। जो बनते बनते कार्य रुक से रहे थे, नुकसान हो रहा था, आर्थिक स्थिति डवाडोल हो गई थी, पारिवारिक जीवन में मुश्किलें हो गई थी, वो तमाम चीज़ें अब धीरे धीरे बेहतर हो रही है। तो शनिदेव की जो ढैया है इसका प्रभाव आपके लिए 29 मार्च 2025 को समाप्त हो जाएगा। लेकिन एक कहावत ये भी है कि उतरता हुआ ग्रह बहुत प्रभावशाली हो जाता है, बहुत अच्छा फल देता है। और शनिदेव का जो ढैया है जब उतरेगा तब आप थोड़ा सब्र से काम लीजिएगा, हड़बड़ी में जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन मत लीजिएगा और शांत धैर्य का दामन थामे रखिए, उतावलेपन से बचिएगा। तो ये ढैया निकल तो जाएगी, लेकिन निकलते निकलते बहुत कुछ देकर जाएगी। राहत महसूस करेंगे, पारिवारिक जीवन में अपनापन बढ़ेगा, मेल मिलाप बढ़ेगा। अष्टम घर में शनि है वर्तमान में, सप्तम का मालिक है, तो जीवन साथी के साथ मतभेद या जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी समस्या ये आपको अभी महसूस हो रही होगी। लेकिन शेयर मार्केट वगैरह से थोड़ा आपको यहाँ राहत भी अब मिलना शुरू हो चुका है। और 29 मार्च को जैसे ही मीन राशि में शनिदेव जाएंगे, आपकी ढैया पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी, आप आज़ाद हो जाएंगे। तो शनिदेव जब आपके धर्म भाग्य स्थान में जाएंगे, धार्मिक कार्यक्रम करने का अवसर मिलेगा, तीर्थ यात्रा करेंगे, लंबी दूरी की यात्राओं का आनंद लेंगे, आपका मन प्रसन्न रहेगा। और शनिदेव यहाँ बैठकर लाभ स्थान को देखेंगे, तब ये समय और भी अच्छा है, क्योंकि लाभ घर में शनिदेव की दृष्टि होने से धन आएगा, हर काम में आपका प्रॉफिट बढ़ेगा। भाई बहन पराक्रम घर को देखेंगे तो भाई बहन से आपके संबंध में किसी तरह की कोई कमी थी, कड़वाहट थी, वो भी सुधार होगा। वैसे शनिदेव की दृष्टि भी यहाँ है। अब देखिए केतु पहले से बैठे हैं, तो भाई रिश्तेदार का सपोर्ट मिलने की भी संभावना बनेगी। लेकिन अगर आप अपने बलबूते कुछ करना चाहते हैं तो भी इसमें सफलता आपको देगा केतु। पर भाई बहन के साथ रिश्तों में सुधार भी होगा। नया व्यापार करना चाहते हैं या पार्टनरशिप में कोई काम कर रहे हैं, तब आप 29 मार्च के बाद अपना कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। सफलता मिलने की संभावना बढ़ेगी। अब देखिए पूरे दो महीने आपको राहु राहु तो मीन राशि में पहले से विराजमान है और शनिदेव भी यहाँ आ जाएंगे, तो भाग्य धर्म स्थान पर राहु शनि एक साथ अगले दो महीने के लिए पिचास योग बनाकर बैठेंगे। अब ये पिचास योग में आपकी लाइफ में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इस योग से कैसे बचें, इस योग को कैसे भंग करें, ये भी हम जानेंगे वीडियो के अंत में। देखिए शनि और राहु की युति आपके भाग्य धर्म स्थान पर होगा तो पूजा पाठ से मन को हटा सकता है, लेकिन पूजा पाठ आपको करना होगा। आलस्य तो बिल्कुल भी ना करें, जितना ज़्यादा हो शिव जी की आराधना करें, भाग्य उदय होगा। शनिदेव आपके अष्टम घर का मालिक होकर भाग्य स्थान नवम भाव में रहेंगे, तब आपको लॉटरी, जुआ, सट्टा संबंधी कोई भी काम मत कीजिएगा। और जैसा आप जहाँ कर रहे हैं काम, सोच समझ कर इन्वेस्ट भी करें तो ठीक है, फायदा होगा, सुख शांति से रहेंगे, बड़ा नुकसान नहीं होगा। तो पूजा पाठ की तरफ आपको ध्यान देना है और सोच समझ कर काम करना है। देवगुरु बृहस्पति 2025 में राशि परिवर्तन करेंगे। गुरु दो बार राशि परिवर्तन करेंगे और शनिदेव एक बार और राहु एक बार। तो 15 मई 2025 को वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे देवगुरु बृहस्पति। तब उनके यहाँ पर आने से खर्च का स्थान है तो खर्च थोड़ा बढ़ेगा, पर धार्मिक कार्यक्रम पर धार्मिक यात्राएं आपको सफलता देगी। जीवन साथी का स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखिए तो उत्तम है। एक दूसरे से बातों को शेयर करिए। और विदेश स्थान में गुरु बैठेंगे तो गुरु कुछ मामलों में यहाँ पर स्थान दोष देता है, तो जो बारहवां घर है वो शुभ नहीं माना जाता, खर्चों का है, विदेश का है। और छः आठ बारह जो भाव है इसको त्रिक भाव कहते हैं, इसलिए इसको खराब कहा जाता है। लेकिन इस घर में कोई ग्रह बैठ जाए तो वह अच्छा फल नहीं देता। तो ऐसे में भाग्य का मालिक गुरु आपके बारहवें घर में, अगर आप दूर दराज की यात्रा करना चाहते हैं, विदेश यात्रा करना चाहते हैं तो बढ़िया है, लाभदायक है। गुरु मिथुन राशि में जब आएंगे, माता, आपके दोस्तों, मकान का सुख मिलेगा, मित्रों से व्यवहार में वो बेहतर बनाए रखेंगे, रिश्तों में सुधार होगा। अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन अगर आप प्रॉपर्टी करना चाहते हैं तो वक्त बढ़िया है।
अपना कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। वाहन आदि लेना चाहते हैं, घर में कोई सौंदर्य प्रसाधन संबंधी सुख सुविधाओं पर खर्च करना चाहते हैं तो समय अनुकूल रहेगा। लेकिन रोग, चोट, ऋण, कर्जे, शत्रु स्थान को देखेंगे छठे भाव को गुरु, तो ऐसे में किसी से कर्ज लेते समय सावधानी रखें और क्योंकि यहाँ पर किसी को देना भी नहीं है, फंसा हुआ धन, रुका हुआ धन प्राप्त होने में मुश्किल आएगी। झूठी प्रशंसा, बयानबाजी, झूठा तमाम बखान, ये सभी चीज़ों को थोड़ा कम करें और अपनी खुशियों का थोड़ा ख्याल रखें। कर्ज लेन देन तो नहीं ही करना है, स्वास्थ्य के मामलों में ठीक रहेगा, शत्रु आपको परेशान नहीं कर पाएगा। देवगुरु बृहस्पति 26 अक्टूबर 2025 को कर्क राशि में आ रहे हैं उच्च के होकर। तो गुरु आपकी राशि में जब आएंगे तो सबसे पहली बात यह है कि आपको पेट का थोड़ा ख्याल रखना होगा। अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह होगी, विवाह तय होगा, विवाह होने की 100% संभावना बनेगी। जीवन साथी के स्वास्थ्य का जो कमी है वो देवगुरु कर्क में आने से उनके स्वास्थ्य को बेहतर करेंगे। संतान की तरक्की होगी, संतान का डेवलपमेंट होगा और संतान प्राप्ति के योग भी बनेंगे। संतान का सुख देंगे कर्क वालों को देवगुरु बृहस्पति। तो 5 दिसंबर 2025 को वक्री होंगे, उल्टा चाल चलेंगे, मिथुन राशि की तरफ आएंगे। तब एक बार फिर से यहाँ पर गुरु 2 अप्रैल 2026 को फिर से मार्गी होंगे। तो अब गुरु पुनः जब मार्गी होगा, गुरु यहाँ से यहाँ तक आने में 5 नवंबर 2026 तक का समय लगेगा और यहाँ पर गुरु 5 नवंबर 2026 के बाद आपकी कुंडली में जब यहाँ पर देखिए अस्थायी रूप से आपको लाभ तो देगा, स्वास्थ्य में भी सुधार करेगा और बच्चों संबंधी कोई बढ़िया खुशखबरी देगा। नौकरी चाकरी करते हैं, मन चाहा जॉब मिलेगा। अगर कोई एग्जाम वगैरह दे रहे हैं, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो उच्च का गुरु जब आपकी राशि में बैठेगा तो लाभ जरूर दिलवाएगा। जीवन साथी, क्योंकि गुरु की जब दृष्टि पड़ती है तो गुरु नीच की राशि में जब रहेंगे तब गुरु की दृष्टि पड़ने से जीवन साथी और आपके बीच थोड़ा सा टेंशन होगा, लेकिन जैसे ही कर्क में आएंगे तो रिश्तों में सुधार होगा, भरोसा फिर से बढ़ेगा। और गुरु भाग्य स्थान को देखेगा तो भाग्य में वृद्धि करेगा, धार्मिक कार्य करवाएगा, कोई बहुत सामाजिक समारोह वगैरह में भी आप सम्मिलित हो सकते हैं। 18 मई 2025 को राहु कुंभ राशि में यानी कि आपके अष्टम में आ रहे हैं। तो 29 मार्च 2025 से 18 मई 2025 तक करीब करीब 2 महीने का वक्त है जब राहु और शनि एक साथ होंगे। तब यहाँ पर जो ये वक्त रहेगा वो थोड़ा संभल के रहना है, धर्म की तरफ झुके रहिएगा। और आने वाला जो करीब 18 महीने का इसके आगे का वक्त है, जीवन साथी के साथ तालमेल बनाकर चलें, छोटी मोटी बातों पर शक ना करें। और दूसरा, सावधान रहें, राहु यहाँ बैठकर आपकी वाणी भाव को देखेगा तो ऐसे में केतु यहाँ पर पहले से बैठा है तो क्या होगा ना, बातचीत व्यवहार में विनम्रता लाइए, परिवार के साथ सुख शांति से बातें कीजिए और धन की कभी झूठी प्रशंसा मत कीजिएगा।
और इस समय देखिए बेवजह अहंकारी आप समझे जा सकते हैं। आपके परिवार का व्यवहार आपके लिए थोड़ा सा निष्ठुर हो सकता है, इसलिए परिवार में प्रेम बनाए रखें, व्यवहार को बेहतर करें, अहंकार में मत आइएगा। राहु यहाँ पर बैठ के आपके विदेश के घर को देखेंगे, विदेश यात्रा करवाएंगे। नए व्यक्ति से जल्दी दोस्ती मत कीजिएगा, नया चीज़ खरीदना नहीं चाहिए इस पीरियड में। कानूनी मामलों में से जरा दूर रहिए, सावधान रहिए तो उत्तम है। अब देखिए इस समय राहु आपके चतुर्थ घर को देखेंगे तो माता का घर है, ये मित्र का घर है, मकान का सुख का घर है। तो राहु की जब दृष्टि यहाँ पड़ेगी थोड़ा उपद्रव होगा। मित्रों से रिश्ते आपको थोड़ी सी बेहतर बनाए रखने में आपको खुद अपने तरफ से प्रयास करना होगा और हो सकता है दोस्तों पे उतना भरोसा ना कर पाएँ। अब देखिए माँ के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिए, उनके स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है, इनका इलाज कराइए। अगर आप वाहन लेना चाहते हैं, अगर आप घर बनवाना चाहते हैं, ज़मीन जायदाद लेना चाहते हैं तो अच्छी तरह से तमाम कागज़ को देखकर फिर आप आगे बढ़ें तो उत्तम है। और पूरे समय शिव जी की आराधना कीजिएगा, नमः शिवाय का जप कीजिएगा। संभव हो तो सोमवार के सोमवार शिवलिंग पर जल अर्पित जरूर करें। आपकी ढैया समाप्त हो जाएगी 29 मार्च को 2025 को। अब यहाँ पर जो ढैया की मुश्किलें हैं वो तो खत्म होगी, लेकिन उतरती हुई ढैया बहुत कुछ देकर जाएगा, पर उतावलेपन से बचना, इस बात को भी ध्यान रखें। संतान के ऊपर जैसे कि संतान का डेवलपमेंट होगा, अगर संतान नहीं है तो संतान प्राप्ति के योग बनेंगे। आपके रिश्तों में जो दूरियां थी, जो जीवन साथी के स्वास्थ्य में समस्या थी, अब वो समाप्त होगा। माता पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा 29 मार्च तक। तो आपकी उतरती हुई ढैया आपको देकर जाएगा। बिगड़े हुए कार्य एक बार फिर से बनने लगेंगे। जीवन में बहुत सारे सुनहरे अवसर आपको मिलेंगे, अवसरों का आपको फायदा उठाना चाहिए। और इस समय आप खासकर जैसे पूर्णिमा के पूर्णिमा आप चंद्रमा को जल अर्पित कर सकते हैं। छत पर जाके आप चंद्रमा को देखकर जल अर्पित कर दें, इससे भी आपको बेनिफिट मिलेगा, मन की शांति सुकून रहेगा। और ये जो अगला आने वाला ढाई साल है, यानी कि 2027 तक का वक्त, ये वक्त आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे।